So hey guys, welcome back to my YouTube channel RAZZ SUMAN photography. So guys, आज के इस न्यू वीडियो में आप लोग कुछ इस तरह का exam time concept photo editing करना सिखाऊंगा, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। आप लोग यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हो। अगर आप भी चाहते हैं इस तरह का photo editing करना सीखना तो आप लोग इस वाले वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक वॉच कीजिए। और आप लोग को यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और जरा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन पे कर दीजिएगा। चलिए अपने देरी करते हैं वीडियो को स्टार्ट। ओके सो गाइस, सबसे पहले क्या कीजिएगा, आप लोग इस वाले बैकग्राउंड को picsart एप्लीकेशन में ओपन करके यहाँ से टूल्स वाला आइकॉन पर क्लिक करके यहाँ से रिसाइज टूल वाला ऑप्शन पर क्लिक करके आप इसको मैक्सिमम साइज में रिसाइज करके यहाँ से इसको डन कर दीजिएगा। और इस वाला एडिटिंग करना जितना भी स्टॉक का यूज करूँगा सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप जाके वहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से ऐड फोटो वाला ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और यहाँ से अपने फोटो को हम लोग ऐड कर लेते हैं। कुछ इस तरह का पोज में अपना फोटो क्लिक करवा लीजिएगा और इसको कुछ इस तरह से जूम करके कुछ इस तरह से इस वाले बैकग्राउंड पे कुछ इस तरह से इसको एडजस्ट कर लीजिएगा। और अगेन ऐड फोटो वाला ऑप्शन पर हम लोग क्लिक करते हैं और एक शैडो इफेक्ट PNG को ऐड करते हैं। इस वाले दोनों शैडो PNG को हम लोग ऐड करेंगे और इस वाले शैडो PNG को कुछ इस तरह जूम करके अपने शूज के पास कुछ इस तरह से इसको हम एडजस्ट कर देंगे। यहाँ से लेयर वाला ऑप्शन पर क्लिक करके मूव डाउन करके कुछ इस तरह से, और इस वाले विग्नेट इफेक्ट PNG को कुछ इस तरह जूम करके नीचे की ओर कुछ इस तरह से इसको हम एडजस्ट करके यहाँ से इसको हम डन कर देंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इफेक्ट वाला ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से क्या करेंगे, कलर वाला ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और सेकंड नंबर में आपको एक कलर स्प्लैश का ऑप्शन मिलेगा, तो आप उस पर एक बार क्लिक कर दीजिएगा और इसके सर्कल को कुछ इस तरह से अपने फेस पर कुछ इस तरह से रख के इसको छोड़ दीजिएगा। और यहाँ से इरेजर वाला ऑप्शन पर क्लिक करके कुछ इस तरह से इसको आप इरेज कर लीजिएगा जहाँ जहाँ आपको इरेज करना होगा, और यहाँ से इसको हम डन कर देते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से ऐड फोटो वाला ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से एक मैथ फार्मूला PNG को हम लोग ऐड करेंगे। इस वाले मैथ फार्मूला PNG को ऐड करेंगे और इसको कुछ इस तरह से थोड़ा जूम करके कुछ इस तरह से इसको हम एडजस्ट कर लेंगे। और यहाँ से इफेक्ट वाला ऑप्शन पर हम लोग क्लिक करते हैं और यहाँ से कलर वाला ऑप्शन पर क्लिक करके हम इसको इन्वर्ट कर देंगे तो हमारा पूरा टेक्स्ट वाइट हो जाएगा। तो इसको यहाँ से डन कर देंगे और इरेजर वाला ऑप्शन पर हम लोग क्लिक करके एक्स्ट्रा पार्ट को हम लोग रिमूव कर लेते हैं। चलिए हम जल्दी से रिमूव कर लेते हैं यहाँ पे।
और यहाँ से इसको हम डन कर देते हैं। अब हम फिर से ऐड फोटो वाला ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और यहाँ से एक बुक के PNG को हम लोग ऐड कर देंगे। इस वाले बुक PNG को ऐड करेंगे और इसको हम कुछ इस तरह थोड़ा जूम आउट करके लेफ्ट साइड के कॉर्नर में कुछ इस तरह से इसको हम एडजस्ट कर लेंगे। और यहाँ से शैडो वाला ऑप्शन पर क्लिक करके थोड़ा हम शैडो दे देते हैं और सिंपली हम यहाँ से इसको डन कर देते हैं। अब हम फिर से ऐड फोटो वाला ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से एक पेपर फ्लाई की PNG को ऐड करेंगे। इस वाले पेपर फ्लाई PNG को ऐड करेंगे और इसको हम कुछ इस तरह से एडजस्ट कर लेंगे। और यहाँ से लेयर वाला ऑप्शन पर क्लिक करके हम इसको डुप्लीकेट कर लेते हैं और इसको कुछ इस तरह से एडजस्ट कर लेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लीजिएगा और सिंपली हम यहाँ से इसको डन कर देते हैं। अब हम फिर से ऐड फोटो वाला ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और यहाँ से हम एक कलर इफेक्ट PNG को ऐड करते हैं। इस वाले कलर इफेक्ट PNG को ऐड करेंगे और इसको कुछ इस तरह से थोड़ा जूम इन करके कुछ इस तरह से इसको हम ऊपर की ओर एडजस्ट कर लेंगे। और यहाँ से ब्लेंड मोड वाला ऑप्शन पर क्लिक करके हम इसको स्क्रीन पे करके यहाँ से इसको डन कर देंगे। तो फाइनली हमारा picsart का वर्क यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो अब हम लोग सिंपली यहाँ से इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपने फोटो को सेव करेंगे और इस वाले फोटो को हम लाइटरूम एप्लीकेशन में ओपन करेंगे। तो लाइटरूम एप्लीकेशन में सबसे पहले आप लोग क्या कीजिएगा, इस वाले प्रीसेट को ऐड कीजिएगा और अपने फोटो को भी ऐड कर लीजिएगा। तो हम इस वाले प्रीसेट पर एक बार क्लिक करते हैं और इस वाले प्रीसेट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, तो आप जाके वहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम यहाँ से 3 डॉट वाला ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और यहाँ से कॉपी सेटिंग करेंगे सभी में टिक करके और यहाँ से इसको हम डन करते हैं और अपने फोटो पर एक बार क्लिक करेंगे और यहाँ से 3 डॉट वाला ऑप्शन पर क्लिक करके हम इसको पेस्ट सेटिंग कर देंगे। तो हमारा फोटो वन क्लिक में ही एडिटिंग हो जाएगा। तो अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से कलर वाला ऑप्शन पर क्लिक करके थोड़ा हम कस्टमाइज कर लेते हैं अपने अकॉर्डिंग। और यहाँ से हम इफेक्ट वाला ऑप्शन पर क्लिक करके थोड़ा हम विग्नेट को भी ऐड कर लेते हैं क्योंकि विग्नेट नहीं है। और टेक्सचर को भी थोड़ा सा ऐड करके यहाँ से शार्पनेस वाला ऑप्शन पर क्लिक करके थोड़ा शार्पनेस को ऐड कर लेंगे और डिटेल्स को भी इंक्रीज कर लेंगे। तो अब हम सिंपली यहाँ से शेयर वाला ऑप्शन पर क्लिक करके अपने फ़ोटो को हम सेव कर लेते हैं।